सबसे पहले तो मैं HTODAY के श्रोताओं को धनतेरस, दिवाली और भैया दूज के उपलक्ष्य में ढेरों ढेर शुभकामनाएँ देता हूँ। इस बार जो धनतेरस है वो धन धनतेरस का जो पर्व है वो 25 अक्टूबर 2019 शुक्रवार को मनाया जा रहा है। धनतेरस के दिन, जैसे कि शास्त्रों में विदित है, धनतेरस के दिन किसी भी प्रकार का मेटल यानी कि सोना, चांदी या पीतल, बर्तन, कोई भी अच्छी चीज़ का क्रय करना, घर लाना बहुत शुभ माना गया है। धनतेरस जो है वो हमारी भाषा में धन त्रयोदशी भी उसे कहा जाता है। तो ये शुक्ल पक्ष कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की प्रदोष व्यापनी तिथि को मनाई जाती है। धनतेरस वाले दिन शास्त्रों में कहा गया है कि यम की पूजा इस रात्रि को की जाती है। इस दिन यदि अपने घर के बाहर तेल का दीपक जलाकर और उस दीपक का मुख दक्षिण की ओर किया जाए तो बहुत ही शुभ माना गया है। इससे कि घर में किसी भी प्रकार के आरोग्य या अपमृत्यु का जब भय है उससे छुटकारा प्राप्त होता है। जैसा कि धनतेरस पर यदि हम रा, अपनी राशि के अनुसार किसी चीज़ को उस दिन क्रय किया जाए और घर लाया जाए तो अति शुभ रहेगा। इसमें मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि जिस जातक की राशि मेष है वो उस दिन कोई भी सोने का छोटा जेवर या तेज पत्थर खरीदे तो उसके लिए और उसको अपने घर में स्थापित करे तो उनके लिए ये बहुत ही, ये वर्ष बहुत ही अच्छा रहने वाला है। ऐसे ही वृष राशि वालों के लिए पीतल का कोई बर्तन उस दिन घर लाना उनके लिए शुभकारी रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए यदि वो केसर थोड़ा सा अपने घर लाएँ और उस दिन दिवाली, उस दिन से लेकर दिवाली तक स्नान करें तो उनके लिए बहुत ही उत्तम फल देने वाला ये वर्ष उनके लिए रहेगा। इसके बाद जो राशि आती है वो है कर्क राशि। तो कर्क राशि वाले इस दिन यदि चांदी का सिक्का और इसके साथ साथ यदि वो कपूर अपने साथ घर लाएँ तो उनके लिए काफी अच्छे फल देने वाला ये वर्ष रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए इस दिन शहद खरीदने की और पत्थर से किसी भी मूर्ति का मूर्ति, पत्थर से कोई भी बनी हुई मूर्ति अगर अपने साथ क्रय करके घर लाएँ और उसे अपने पूजा स्थान में स्थापित करें तो इस वर्ष उनके लिए काफी अच्छे फल प्राप्त होंगे। सिंह राशि के उपरांत अब हम चर्चा करते हैं कन्या राशि वाले। कन्या राशि वाले वाले जातक यदि इस दिन कोई भी नया बर्तन, चाहे वो स्टील का हो या कांस्य पात्र हो, वो खरीदना उनके लिए काफी शुभ फलदायी रहेगा। तुला राशि वाले जातक इस दिन चांदी का बर्तन और नया वस्त्र खरीद कर अपने साथ घर लाएँ तो उनके लिए ये शुभकारी रहने वाला है। वृश्चिक राशि वालों के लिए ताम्र बर्तन, ताम्र ताम्र पात्र खरीदना हितकारी रहेगा। धनु राशि वालों के लिए एक किसी भी प्रकार का परफ्यूम यानी कि किसी भी प्रकार का इत्र अपने साथ घर लाएँ और उसे उसे माँ लक्ष्मी को अर्पित करें तो उनके लिए ये वर्ष काफी धनदायी रहने वाला है। मकर राशि वाले जातक इस दिन कोई भी पीतल का बर्तन जो कि कलाई किया हो और इसके साथ साथ स्टेशनरी जैसे कोई भी किताब, कॉपी अपने साथ खरीद कर घर लाएंगे तो उनके लिए इस साल जो है वो धन का अभाव नहीं होगा। कुंभ राशि वालों के लिए कोई भी पारे से बनी हुई चीज अपने साथ खरीद कर लाएं और अपनी कमर के लिए एक बेल्ट अगर वो खरीद कर लाएं तो उनके लिए अच्छे फल देने वाला ये वर्ष रहेगा। मीन राशि वाले जातक तांबे का पात्र खरीद कर लाएं और उस पात्र को भगवान को अर्पित कर उसी पात्र में पूरा वर्ष भर उससे ही भगवान का अभिषेक करें तो उनके लिए बहुत अच्छे फल देने वाला ये वर्ष रहेगा। इसी तरह अगर राशि के अनुसार इन चीज़ों को आप खरीद कर अपने साथ लाते हैं तो आपके लिए ये इस वर्ष आपको धन धान्य इन चीज़ों की धन धान्य आदि चीज़ों की पूर्ति होती रहेगी।